नमस्कार दोस्तों, कल के सत्र में हमने देखा यूएस मार्केट में भारी भरकम गिरावट देखने को मिली है। डाउ का इंडेक्स देखिए, लगभग एक परसेंट की गिरावट हुई है और नैस्डैक में 1.7 परसेंट की। अब इसकी वजह से मंडे को जब बाजार खुलेगा सेंटिमेंट वैसे ही खराब थे और ज्यादा खराब हो जाएंगे। ध्यान रखिए, हमेशा मैं आपसे एक ही बात कहता हूं, बाजार में ट्रिगर्स होते हैं, ट्रिक नहीं होती है। क्या होते हैं? ट्रिगर्स, ना कि ट्रिक। रिपीट करिएगा मेरे साथ हमेशा। अब हमारे स्टॉक मार्केट में सबसे बड़े ट्रिगर क्या हैं? दो ट्रिगर हैं, दोनों ही विदेश से आ रहे हैं, ग्लोबल। अब नैस्डैक और डाउ की गिरावट की वजह से ग्लोबल संकेत बेहद ही खराब हो चुके हैं और जिस वजह से ये गिरे हैं वो डेटा मैं बताऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा, यार ये तो और खराब होता जा रहा है। उसके अलावा जो मेजर ट्रिगर है एफआईआई, एफआईआई के बिकवाली रुकने का नाम नहीं ले रही है और ये जो डेटा आया है जिसकी वजह से नैस्डैक डाउ गिरा है, इसके बाद ये और ज्यादा निगेटिव होने की संभावनाएं हैं। तो ना ही सिर्फ शॉर्टर टर्म में आपका स्टॉक मार्केट का सेंटिमेंट खराब हो रहा है, लंबे समय में भी खराब हो रहा है। खैर ये बात तो मैं आपसे बहुत पहले से कह रहा हूं। हमारा एक ऐसा चैनल है जो आपको अभी नहीं बताता है, डेटा आने से पहले आपको चीजें बताता हूं। यहाँ पे आप देखिए, why stock market will crash in 2023, ये दो महीने पहले का है। उसके पहले वीडियो, फिर एक महीने पहले सिमिलर वीडियो बनाया, वहां पे एक्सप्लेनेशन दिया। उसके पहले यहाँ पे आप देखोगे पांच महीने पहले बताया था कि स्टॉक मार्केट में मंदी का पहला बड़ा संकेत आ गया है। ये सब संकेत आपको रीड करने पड़ते हैं, जिसकी वजह से कभी भी आपने पूछा कि क्या ये लंबे समय का निवेश करने का समय है, जब स्टॉक मार्केट अपने लाइफ टाइम हाई की तरफ था, अठारह तीन सौ, अठारह चार सौ पे था, तब मैंने आपसे खुलेआम बात की थी, एक तरह से अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने वाली बात कही थी कि इस समय लंबे समय का निवेश नहीं करना चाहिए, ट्रेडिंग करना चाहिए। नॉर्मली लोग आपको उल्टा बात कहते हैं, लेकिन मैंने वहां पे सही बात की थी जो मुझे डेटा दिख रहा था। अब आपको उसका प्रभाव स्टॉक मार्केट में देखने को मिल रहा है। आप मेरी बात ना भी मानो कोई बात नहीं, मैं अंडरस्टैंड करता हूं कि ठीक है यार, तुम तो यूट्यूब पे हो, तुम बोल रहे हो अपने हिसाब से बोलोगे, बट दुनिया का सबसे बड़ा फंड मैनेजमेंट हाउस कौन है जानते हो? ब्लैक रॉक, दुनिया का। जानते हो इनके पास कितना पैसा मैनेज करते हैं? भारत की अर्थव्यवस्था लगभग तीन ट्रिलियन डॉलर की है ना, ये लगभग नौ ट्रिलियन डॉलर मैनेज करते हैं। ऐसा समझो कि भारत से तीन गुना ज्यादा पैसा ये मैनेज कर रहे हैं भारत की जीडीपी से। तो समझ सकते हो इनका प्रभाव ग्लोबल स्तर पे कितना ज्यादा है। इनकी रिपोर्ट आप पढ़ोगे 2023 की, क्योंकि इनकी रिपोर्ट आने से पहले ही हमने अपने विचार दे दिए थे। अब आप इनकी रिपोर्ट पढ़ोगे तो बिल्कुल सेम चीज यह भी कह रहे हैं कि यार इक्विटी शॉर्टर टर्म में हमें ज्यादा अच्छी नहीं लग रही है क्योंकि इंटरेस्ट रेट की वजह से। ये आप पूरी रिपोर्ट यहाँ पे पढ़ सकते हो, उन्होंने यही बात बताई है, new regime playing out, taming inflation would take deep recession. Wording देखिए, खुलेआम बोल रहा है, दुनिया का सबसे बड़ा asset management house. At least इनकी बात आपको माननी नहीं चाहिए, वो तो आपके ऊपर है, बट सुनना चाहिए क्या इनके डेटा सही है, क्या आप इनसे एग्री कर सकते हो, तो वो आपको जरूर देखना चाहिए। उसके अलावा जो मैं चर्चा कर रहा था कि स्टॉक मार्केट क्यों गिरा विदेश का, उसकी बड़ी वजह है कल आया है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा। यूएस में कल डेटा आया है पीसीई इन्फ्लेशन का डेटा। हाँ, उनके कई सारे मैट्रिक्स, कई सारे पैरामीटर पे महँगाई को नापते हैं। एक सबसे फेमस है आपका सीपीआई, हम लोग भी नापते हैं। एक उनके जो फेडरल रिजर्व है, उनकी सेंट्रल बैंक है, जैसे हमारे यहाँ आरबीआई है, उनका फेवरेट है पीसीई। पीसीई डेटा आपका बहुत ज्यादा खराब आया है। मंथ ऑन मंथ इसमें 0.6% की बढ़ोतरी हुई है। अब आपको एक चीज सोचना है, सेंट्रल बैंक पिछले इतने महीनों से इतनी बार इंटरेस्ट रेट बढ़ा चुके हैं सिर्फ एक बात के लिए। उनका ऑब्जेक्टिव क्या है? महँगाई को काबू में करना। बट इतने इंटरेस्ट रेट के बाद भी महँगाई आपके काबू में नहीं आ रही है, मंथ ऑन मंथ बढ़ के आ रही है। ये बहुत ही खराब संकेत है, बहुत ही खतरनाक संकेत है, मन मनोबल गिराने वाला संकेत है ये। इसकी वजह से स्टॉक मार्केट में सेंटिमेंट लंबे समय तक निगेटिव हो सकता है और खतरा बढ़ता है। किस टाइप का खतरा? सिर्फ इतना ही नहीं है कि इससे सेंटिमेंट खराब होगा, इससे आपको रियल इंपैक्ट भी पड़ेगा। वो क्या है? इंटरेस्ट रेट आपको कई बार और बढ़ाने पड़ेंगे। अभी चर्चा चल रही थी जब स्टॉक मार्केट ऊपर बढ़ रहा था कि लग रहा है इंटरेस्ट रेट पीक आउट हो चुके हैं, बट ये डेटा के बाद लगता है कम से कम 2 से 3 बार और इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे। उसका असर आपको स्टॉक मार्केट में कंपनीज की प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में दिखेगा। मार्जिन कमजोर होंगे, इंटरेस्ट रेट बढ़ के आएँगे। अभी भी ऐसा हो रहा है, आगे और ज्यादा होगा। इसका फंडामेंटल असर पड़ते हुए आपको स्टॉक मार्केट में दिखेगा, क्वार्टरली रिजल्ट्स में आपको देखने को मिलेगा। मैं इसको डीपर इंपैक्ट, डीपर रिसर्च कर रहा था तो देखने को मिला कि यूएस के इंटरेस्ट रेट अभी और बढ़ सकते हैं, अभी भी उनके रियल इंटरेस्ट रेट निगेटिव है, यानी उनकी जो लोन की दर है वो महँगाई दर से नीचे है। इसीलिए अभी भी रियल टर्म्स में उनके लोन सस्ते हैं। जब तक आप इसको काबू में नहीं करते महँगाई कैसे काबू में आएगी? यानी अब आपको थोड़े और इंटरेस्ट रेट बढ़ाने पड़ेंगे। डेफिनेटली लैगिंग इंपैक्ट होता है, कई लोग मुझसे बोलेंगे कमेंट सेक्शन में, बट फिर भी 2 से 3 इंटरेस्ट रेट बढ़ने का खतरा काफी ज्यादा बढ़ चुका है।
ये थी ओवरऑल बात स्टॉक मार्केट में, खतरा अभी भी है। एकदम अपने आप को सावधान रखिए, अपनी कैपिटल को सेफ रखिए और भूलिएगा नहीं, शिकारी जैसे तैयार रहिए। सही मौके पे, सही गिरावट पे जब वैल्यूएशन अच्छा होगा तो लंबे समय पे निवेश करना है। दूसरी बात है, मैं जानता हूं आप लोग पूछोगे sir S I P S I P चल रही है, उसमें टेंशन नहीं लेनी है। जब मैंने लास्ट टाइम भी बोला था, ये नहीं बोला था कि अपनी एसआईपी बंद करो, एसआईपी चलते रहना चाहिए, वो डिसिप्लिन्ड है। मैंने बोला था लमसम एक बार में बड़ा निवेश नहीं कर देना है अठारह हजार के ऊपर जब टिक रहा है। इनफैक्ट मेरे जो साथी हैं जिनके साथ मैं पॉडकास्ट करता हूं, तहसीन अनवर ताहिर, ये कह रहे थे कि अठारह हजार देख के मैं अंधा नहीं हुआ हूं। उसका मुझे लगता है अब टैगलाइन चलाना चाहिए अपने चैनल पे। एनीवेज, उम्मीद करता हूं ये अपडेट, इस टाइप के वीडियो आपको पसंद आए हो। अगर ऐसा है तो प्लीज मुझे बताइएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और कोई सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन का यूज भी करिएगा। Thank you so much for watching this video.